दोस्तों, आपने मोबाइल पर हज़ारों गेम देखे और खेले भी होंगे, पर आज जो गेम मैंने आपके लिए लेकर आया हूँ काफ़ी अच्छा गेम है जो कि आपको लाइफ ही बदल देगी। दोस्तों, अगर आपके पास सेंसिबल ऑब्जर्वेशन है, अच्छी प्रेडिक्शन स्किल है, एक्सीलेंट आईक्यू लेवल है, तो ये गेम आपके लिए ही बना है। अगर आप इस गेम में आर एस दस लगाते हैं और आप जीत जाते हैं तो आपको एक गुना नहीं, दो गुना नहीं, तीन गुना नहीं, सीधे नौ गुना पैसा मिलता है।
Welcome to Taxaal Prediction Silver Room.
और आप हर पंद्रह मिनट के अंदर नौ गुना पैसा जीत सकते हैं। दोस्तों, ये कमाल की एप्लीकेशन है और मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि खेलने से पहले विनिंग लिस्ट ज़रूर चेक करें, जिससे आपकी न केवल प्रेडिक्शन स्किल बढ़ेगी बल्कि साथ ही साथ उसको जीतने का चांस भी बढ़ जाएगा। तो आप देख क्या रहे हैं, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जाके फटाफट से डाउनलोड कीजिए और खेलिए और दबा के जीतिए। मैं सिविल इंजीनियरिंग से इंजीनियरिंग पास कर गया हूँ, लेकिन सिविल इंजीनियरिंग का हिंदी मुझे मालूम नहीं है। तो ऐसा ही कुछ इंजीनियरिंग से रिलेटेड कुछ वर्ड लाए हैं जो कि आपको स्क्रीन पर कुछ वर्ड दिख रहा होगा, कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड लाए हैं जो कि इंजीनियरिंग से रिलेटेड है, उसका हिंदी मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। बहुत सारे कैंडिडेट जब इंजीनियरिंग में एडमिशन लेते हैं, ब्रांच रहता है उनका civil, electrical, mechanical, computer science, electronics वगैरह वगैरह ब्रांच रहते हैं, लेकिन उनका हिंदी नहीं जानते हैं। बहुत सारे कैंडिडेट तो ऐसा है कि इंजीनियरिंग पास कर कॉलेज से निकल जाते हैं, लेकिन फिर भी उनके अपने ब्रांच का हिंदी मालूम नहीं रहता है। उसके बाद फिर क्या होता है कि जब इंजीनियरिंग पास कर जाते हैं उसके बाद बहुत सारे डिपार्टमेंट में वैकेंसी आती है, बहुत सारे हिंदी में लिखा रहता है, या फिर जैसे junior engineer, chief engineer, assistant engineer, superintending engineer, बहुत सारे इंग्लिश का हिंदी मीनिंग नहीं जानते हैं। तो इस वीडियो में मैं सबका हिंदी मीनिंग बताने वाला हूँ, कुछ इम्पोर्टेंट रिलेटेड वर्ड का। तो आप वीडियो को अंत तक बने रहिएगा और अगर हमारे चैनल पर नए आ गए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि इस चैनल पर इंजीनियरिंग रिलेटेड जॉब न्यूज आपको प्रोवाइड कराया जाता है और इंजीनियरिंग रिलेटेड मटेरियल्स आपको इस चैनल पर प्रोवाइड कराया जाता है। तो चलिए हम जानते हैं। तो सबसे पहले सिविल इंजीनियरिंग की बात करें तो सिविल इंजीनियरिंग मीन्स होता है असैनिक अभियंत्रण, मैकेनिकल इंजीनियरिंग मीन्स होता है यांत्रिक अभियंत्रण और इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग मीन्स होता है विद्युत अभियंत्रण। यानी आप कॉलेज के टाइम, यानी अभी आप एडमिशन लिए हैं कॉलेज में और आपको पता नहीं है कि मैं सिविल इंजीनियरिंग से इंजीनियरिंग कर रहा हूँ, लेकिन इसका हिंदी मालूम नहीं है, तो आपको आज से मालूम हो जाएगा। कोई भी हिंदी वर्ड पूछेगा तो आप फट से बता सकते हैं कि हाँ असैनिक अभियंत्रण है मेरा ब्रांच, ठीक है। मैकेनिकल इंजीनियरिंग मीन्स यांत्रिक अभियंत्रण है मेरा ब्रांच, और इलेक्ट्रिकल सबका मतलब विद्युत इंजीनियर, और सारे भी होते हैं डिपार्टमेंट, और सारे ब्रांच भी होते हैं, उनका भी हिंदी, सबका हिंदी होता है। तो आप कमेंट में कीजिए, कमेंट कीजिए कि मैं किस ब्रांच से डिप्लोमा या बीटेक या इंजीनियरिंग किया हूँ, ठीक है, आप कमेंट कीजिए। चलिए अब हम मिलते हैं नेक्स्ट आगे। हाँ, सबसे पहले यहाँ पर बता दें आपको इंजीनियर मीन्स क्या होता है। इंजीनियर मीन्स ABHIYANTA, यानी आप ABHIYANTA CLASSES पे हैं तो इंजीनियर्स क्लासेज पर आप वीडियो देख रहे हैं, तो इंजीनियर मीन्स होता है ABHIYANTA। तो सबसे पहले ये जानिए कि जूनियर इंजीनियर मीन्स क्या होता है। तो जूनियर इंजीनियर मीन्स होता है कनीय ABHIYANTA, ठीक है। असिस्टेंट इंजीनियर मीन्स सहायक ABHIYANTA, एग्जीक्यूटिव इंजीनियर मीन्स कार्यपालक ABHIYANTA, सुपरिटेंडिंग या सुपरिटेंडेंट इंजीनियर बोल सकते हैं, अधीक्षण ABHIYANTA, चीफ इंजीनियर मीन्स मुख्य ABHIYANTA। तो ये सब सारी रिलेटेड वर्ड हो इंजीनियरिंग से रिलेटेड इंजीनियर्स, ये सब सारे इंजीनियर डिपार्टमेंट है जो कि junior engineer, assistant, executive, superintending, chief, बहुत सारे इंजीनियर आते हैं, सबका हिंदी इस वीडियो में आपको देखने को मिल गया। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप सभी को सभी का पता हो गया होगा कि इसका हिंदी मीनिंग क्या होता है, और आपके अपना ब्रांच का भी पता हो गया होगा। तो आप हमें कमेंट कीजिए कि मैं किस ब्रांच से इंजीनियरिंग किया हूँ या फिर कर रहा हूँ, और आप अगर जॉब भी कर रहे हैं तो आप किस डिपार्टमेंट में जॉब कर रहे हैं, क्या आप असिस्टेंट इंजीनियर हैं, क्या आप जूनियर इंजीनियर हैं, या किस इंजीनियर आप कमेंट करके बता सकते हैं। तो चलिए हम इसी तरह वीडियो से लेते हैं विदा और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसी तरह इंपॉर्टेंट वीडियो आपको मिलते रहेगा। थैंक यू, धन्यवाद।